तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ आपकी ही कुछ ट्रेनिंग मिस्टेक्स जब आप अपने पैरोट को ट्रेनिंग देते हो तो आप क्या मिस्टेक्स करते हो क्योंकि हम बेबी पैरोट लेकर ही इसलिए आते हैं कि हम उन्हें कुछ सिखा सके बट आप फिर कंप्लेंट करते हो कि मेरा पैरोट तो कुछ रियक्टी नहीं करता मेरा पैरोट तो कुछ आवाज ही नहीं करता मेरा पैरोट मुझे काट रहा है या फिर मेरा पैरोट मेरे हाथ पे ही नहीं आता और आप चाहते हो ये सब आपके साथ ना हो और आपकी सालों की मेनद जाया ना जाए तो आपको अपने पैरोट को ट्रेन करते वक्त ये गलतिया नहीं करनी है सबसे पहले तो आपको एक healthy पैरोट अपने घर लेकर आना है baby पैरोट उसके बाद आपको उसके खाने पीने का उसके सफाई का हर चीज का आपको ख्यार रखना पड़ेगा और मोसम के मताबिक उसको रुटीन में नहलाए next उसको रिलाक्स रहने के लिए उसको आपको time देना होगा उसके साथ खेलिए, उसको प्यार कीजिए, उसके साथ time spin कीजिए आप अपने parrot की body language को समझने की कोशिश कीजिए कि किस time वो relax, cage में रहना पसंद करता है और किस time वो आपके पास आने की कोशिश करता है जिसे देखिए, मेरा parrot अप मेरे पास आने की कोशिश कर रहा है जिसी में cage open करूँगी, ये बाहर आजाएगा देखिए, इस तरह बाहर आके मेरे पास आके अभी कैसे relax बैठा है आप अपने parrot को अगर कुछ अलफास सिखाना चाहते हो कोई word आप pick up करके उसको सिखाना चाहते हो तो daily routine पर आप उसको वो अलफास उसके सामने repeat करें देखिए, अगर आप उसको मम्मी सिखा रहे हो तो मम्मी ही daily आप उसको सिखाईए जब तक वो मम्मी वर्ट सीख नहीं जाता आप अगर आज मम्मी सिखा रहे हैं, कल मिट्टू सिखा रहे हैं, कल तुट्टू सिखाएंगे तो वो ऐसे नहीं सिखेंगा आप एक ही वर्ट आप उसको daily routine पर सिखाईए देखिए, अगर आपका पैरोट शिलाता है और बाइट करता है आपको तो उसका reason जानने की कोशिश कीजिए, कि वो आपको बाइट क्यू कर रहा है, उसको आप से क्या दिकत है, क्या problem है, वो जानने की कोशिश कीजिए और आप उसको ऐसा करने से नहीं रोकोंगे, तो आपके पैरोट की आदत बन जाएंगी जब आप उसको ट्रेनिंग दे रहे हो और वो आपकी बात सुने, तो आप उसको ट्रीट के टोर पर जरूर कुछ उसको खाने के लिए दीजिए, जो उसका favorite food है जैसे कोई seed बगेरा, देखे, कुछ पैरोट को हाथ पर बैठना पसन होता है, तो कुछ पैरोट को shoulder पर बैठना पसन होता है अगर पैर्ट को उची जगर पर बैठना पसन होता है अगर आप उसको हाथ पर लोगे तो वो आपके हाथ से चढ़कर आपके शोल्डर पर बैठ जाएंगा इसलिए हाथ का पॉस्चर इस तरह रखिए कि उस शोल्डर की लेवल को मैच करें ताकि वो आपके हाथ पर ही बैठ तो देखिए वो इस तरह आसानी से आपके हाथ पर आ जाएगा हो सकता है इस प्रोसेस को टाइम लगे अभी मैंने अपने पैर्ट को बच्पन से पाला है इसलिए उसको बच्पन से मेरे हाथ की आदत है तो वो डरता नहीं है बट अगर आपने अभी अभी पैर्ट लाए वो आपसे डर रहा है तो आप थोड़ा पेशंट्स रखें वो धीरे धीरे सीख जाएगा पैर्ट को कोई भी चीज सिखाने के लिए आपको सबर रखने की आपको देहरिया रखने की आपको पेशंट्स रखने की बहुत ही जादा जरूरत है किसी ने मुझसे पूछा कि मे पैर्ट मतलब पैर्ट को वन मन्त की एश से हम सिखाना स्टार्ट करते है तो अगर आपके पास टाइम नहीं है और वन मन्त की सिखाना स्टार्ट करते है तब जाके वो छे से साथ मन्त कर जब होता है तब वो थोड़ा थोड़ा बोलना स्टार्ट करता है जो कि बिल्कुल क्लियर नहीं होता है तो फ्रेंड आपके पास अगर टाइम नहीं है तो आप अपनी आवाज रिकॉर्ड करके उसके पास डेली बैसे पे सेम टाइम पे रिकॉर्डिंग छोड़ दीजिए वो आपकी आवाज सुनता रहेगा और उस तरह भी वो सीख सकता है बट कोशिश आप इसको कॉपी करता है और वो सीखता है जैसे जो मेरे पारट है वो सिफ मेरी कॉपी करता है और मुझसे ही सीखते है ऐसा नहों कि आज आपने सिखा लिया नेक्स दे आपकी किसी और फैमिली मिमर ने सिखा लिया इस तरह वो नहीं सीखेंगे तो ऐसी मिस्टेक्स आपको नह करनी है देखें आप लोग कमेंट करतें कि हमारा पारट करता है हम क्या cheated करना क्या है कि आगर वह काता है तो उसको समझना पड़ेंगा वह क्यूँ आपको बाइट कर रहा है अगर वह ऐसी आपको काट रहा है तो आप उसको नजर अंदास करें जब वो काटे तो आप रियाक्ट ना करें और अपनी ट्रेनिंग कंटिन्यू रखें और जब वो काटे तो आप उसको बोलना है आपको कि बाइट नहीं करना है काटना नहीं है नो नेवर इस वर्ट्स को वो लोग बहु मिल जाएगा सिट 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 अभी इसको यहाँ बैटा नहीं है बार-बार वो फोन पे उड़के आ रहा है मेरे पास उसको भी आना है मेरे पास वो बोल रहा है कि मैं उससे बाते करूँ फूर में देख कर नहीं वेट वेडियो बना गया मैं तुझे ही ले रहा हूँ अब का पारट सो रहा हो तो उसको डिस्टरबंस बिल्कुल भी पसंद नहीं है या फिर पारट ऐसा होता है कभी कुछ प्लास्टिक की चीज या कुछ भी उनको मिले तो चबाते रहते हैं जब हम उनसे ले लेते हैं तो भी उनको घुसा आता है तो भी वह बाइट करते हैं तो इस सब चीजों को इग्नॉर करना चीए नजर अंदाज करना चीए देखे और एक बात आपको मैं बताती चलूँ उनके हार पैरट का मिजज और उसका जहन मतलब उसकी माइंड बहुत अलग-अलग होता है कुछ पैरट बहुत जादा स्मार्ट होते हैं बहुत जादा तेज होते हैं बहुत जल्दी चीज़े और टॉकिंग सीख जाते हैं कुछ पारेट को टाइम लगता है, थोड़े स्लो होते हैं, तो कोई ना वो आपके पैशन्स, आपका टाइम और आपके प्यार, लव, केर के वज़े से वो भी बोलना सीख जाएगे, बस उनके behavior को, उनकी body language को, उनके चीजों को हमें समझना है और उस तरीके से उनको train करना है वो बहुत जदी train हो जाएंगे, हमें कोई mistake नहीं करनी है, उनके training में, तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो like, comment और subscribe ज़रूर करें, तो जजज़ा कले everyone,